जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल साहनी टुडे में। मैं HARERAM SAHANI आपका स्वागत करता हूँ फिर से एक नए वीडियो में। आज हम टाइम एंड वर्क का टाइप आठ और नौ दोनों पढ़ेंगे। इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है पहला, ए, बी तथा सी किसी काम को क्रमशः दस दिनों में, बीस दिनों में तथा तीस दिनों में समाप्त करते हैं। यदि तीनों काम समा शुरू सॉरी तीनों काम करना शुरू करें, लेकिन एक काम पूरा होने के एक दिन पहले तथा बी काम पूरा होने के तीन दिन पहले छोड़ दे तो काम समाप्त होने में कुल कितना समय लगेगा। चलिए ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए आज हम आपको एक ट्रिक, मौखिक ट्रिक बताते हैं। यदि काम समाप्त होने से पहले किसी व्यक्ति को छोड़ने की बात करें तो उसको जाने मत दीजिए, उसकी इफिशियंसी रखिए, उसके टोटल वर्क में बनाएँगे तो ऐसे दिखाएँगे आपको, मतलब उसको जाने मत दीजिए, इतना समझिए आप, उसको जाने मत दीजिए कि नहीं तुमको जाना नहीं है, तुमको काम करना ही है। यदि काम, और दूसरा, यदि काम शुरू होने के दो दिन तीन दिन बाद अगर कोई चला जाए तो उसे जाने दीजिए, उसे जाने दीजिए। बस यही एक कंसेप्ट है बनाने का इस टाइप के क्वेश्चन को, बस एकदम चुटकियों में बनाइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ए कितने दिन में करता है? दस दिनों में। बी कितने दिन में करता है? सॉरी बीस दिनों में। और सी कितने दिन में करता है? तीस दिनों में। तीनों का एलसीएम कितना होगा? साठ, दस छः साठ, बीस से डिवाइड करेंगे तो बीस तीन साठ और तीस से तीस दूनी साठ। अब बोल रहा है कि तीनों काम स्टार्ट करते हैं, लेकिन ए काम पूरा होने के एक दिन पहले, यानी ए एक दिन पहले, यानी छः की एफिशिएंसी से एक दिन इसको नहीं जाने देंगे तो छः काम और करेगा। और बी काम पूरा होने के तीन दिन पहले, बी तीन की एफिशिएंसी से काम करेगा और तीन दिन और रुक गया तो तीन तिरी का नौ काम। टोटल कितना काम हुआ? पंद्रह काम। और पंद्रह काम ये लोग अगर रहे तो करेंगे, तो पंद्रह काम इसमें जोड़ दीजिए, तो साठ प्लस पंद्रह यानी पचहत्तर काम हुआ टोटल। अब देखिए बोला है कुल कितना समय लगेगा, यानी तीन कुल समय बराबर टोटल वर्क अब कितना हुआ पचहत्तर और टोटल एफिशिएंसी छः तीन नौ दो ग्यारह, ग्यारह पच ग्यारह छः छियासठ, कितना नौ बचा हासिल तो नौ पूर्णांक ग्यारह दिन।
that answer, बिल्कुल आसान भाषा में। चलिए एक दूसरा भी टाइप है, उसको भी अध्ययन करते हैं। अगर कहीं भी आपको समझ में ना आए, थोड़ा हमारा मार्कर में स्याही मतलब हम बाद में डाले हुए हैं, इसीलिए थोड़ा आगे पीछे आगे पीछे निकल रहा है, वो अच्छा से नहीं निकल रहा है। अगले अगले वीडियो में हम सही कर लेंगे इसको। चलिए, अगर कहीं भी आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप हमें से पूछिएगा। देखिए हम छः की इफिशियंसी वाले को, देखिए हम छः की इफिशियंसी वाले को जो मन ए है उसको नहीं जाने दिए हैं और बी को भी नहीं जाने दिए, इसीलिए इन दोनों की जो टोटल काम हुआ इसको हम पूरे कामों में पहले जितना काम था साठ हमारा काम था उसमें जोड़ दिए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए दूसरे क्वेश्चन को अध्ययन करते हैं। टाइप, दूसरे टाइप को, दूसरा टाइप है टाइप नाइन। ए, बी तथा सी किसी काम को क्रमशः दस दिनों में, पंद्रह दिनों में तथा बीस दिनों में समाप्त करते हैं। यदि तीनों एक साथ काम आरंभ करें लेकिन ए कार्य शुरू होने के दो दिन बाद तथा बी काम समाप्त होने के एक दिन पहले काम करना छोड़ दे तो काम समाप्त होने में कुल कितना समय लगेगा। देखिए हम आपको पहले, पहले वाले क्वेश्चन में बताए थे आपको एक ट्रिक समझिए या कुछ भी समझिए उसको, कंसेप्ट, कि अगर कोई शुरू में काम करके छोड़ता है उसको जाने दीजिए, उसकी एफिशिएंसी को निकाल दीजिए। अगर कोई काम समाप्त होने के कुछ दिन पहले अगर काम छोड़ता है उसको जाने मत दीजिए। बस यही मेथड है, बनाइए। देखिए ए की ए दस दिनों में, बी पंद्रह दिनों में और सी बीस दिनों में करता है। तीनों का एलसीएम कितना होगा, साठ, दस छः पंद्रह चौका बीस तिहाई हो गया। अब कह रहा है क्या कि काम तो तीनों स्टार्ट करते हैं लेकिन दो दिन बाद कौन छोड़ता है, ए। ए यानी छः के एफिशिएंसी करता है और दो दिन बाद यानी छः दूनी बारह काम करके यह छोड़ दिया। बचा हुआ काम कितना हुआ, फोर्टी एट, अड़तालीस काम हमारे पास बचा हुआ है। और बोल रहा है कि बी काम समाप्त होने के एक दिन पहले काम छोड़ता है, उसको जाने मत दीजिए। बी की इफिशियंसी कितनी है, चार, एक दिन करता है यानी चार की इफिशियंसी जिसको हम रखेंगे तो प्लस करेंगे, यानी टोटल बावन काम अभी हमारे पास बचा हुआ है। अब कह रहा है कि कुल काम कितने दिनों में समाप्त होगा, कुल लगा समय, कुल समय बराबर total efficiency sorry total work बटा टोटल इफिशियंसी। ए तो पहले ही छोड़ दिया है, बचा हुआ यही दोनों ने कर रहा है, चार तीन सात, सात के इफिशियंसी से कर रहा है दोनों। और चलिए सात की इफिशियंसी से कर रहा है और भाग दीजिए इसमें, सात आठ छप्पन नहीं जाएगा, सात छक बयालीस, सात सत्ते उनचास, चलिए बनाते हैं इसको। तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ सस्पिशन हो रहा है, कुछ कहीं गलतियाँ कर रहे हैं। चलिए दूसरे तरीके से देखते हैं इसको। मान लीजिए टोटल ये काम कर रहा है तो टोटल एक्स दिनों में ये काम समाप्त हो रहा है। तो पहला जो करता है दो दिन बाद काम छोड़ देता है तो दो दिन छः की एफिशिएंसी से करेगा, यानी छः दूनी बारह प्लस टोटल वर्क वाले क्षमता पर चल रहे हैं। और बी एक्स माइनस एक दिन करेगा और कितने की एफिशिएंसी से करेगा तो चार की एफिशिएंसी से। और सी कितने दिन काम करेगा, तीन की एफिशिएंसी से करेगा और एक्स दिन करेगा और टोटल काम कितना होगा साठ। चलिए बनाते हैं। सही है, दोनों तरीका सही है, ये भी सही था, हमको लगा कि गलत गलत जा रहे हैं तो इसे चेक किए तो दोनों सही जा रहे हैं। सात सते उनचास, उनचास तीन बावन बटा सात, इतने दिन में काम समाप्त होगा। चलिए धन्यवाद। ऐसे ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए। जय हिंद।